ओम नमस्षिवाई तंत्र के रचैता भगवान शिव को मेरा नमस्कार है आज मैं आपको बताऊंगा एक ऐसा प्राचीन सभा मुहनी मंत्र जिससे कि आप सभा का मुहन कर सकते हैं तो ये जो मंत्र है ये तब काम में आता है जब आपको कोई स्पीच देनी हो और जितने भी लोग बैठे हो उन पर अपना प्रभाव डालना हो तब ये मंत्र जो है आपके लिए बहुत कारगर होगा या फिर कुछ ऐसी जगाई होते हैं जहां पर कि आपको अपनी बात मनानी पड़ती है उस स्थान पर भी आपके लिए ये मंत्र अत्यांत लाब कारी होगा बस आपको करना क्या है कि इसकी सिध्धी कर लेनी है इसके बात जो है जो भी आपको देखेगा वो टक-टकी लगाए आपको देखते रहेगा इस मंत्र की सिध्धी में बहुत सी अर्चनिया सकते हैं क्योंकि इसका सवालाग बार जाप करना होता है जब ग्रहन काल हो या पूर्णिमा हो उस समय पर आप इस मंत्र का जाप कर सकते हैं इसके सिध्धी के लिए आपको हुलिया दिवाली पर इसका सवालाग बार जाप करना होगा इसके बाद जहां कहीं भी आप जाएंगे आपका प्रभाव आपस्वता ही देख पाएंगे जो भी व्यक्ति होगा वो आपके प्रभाव में आय बिना रह नहीं पाएगा आपको जो एक बार देख लेगा वो टक टक ही लगाए आपको देखता रहेगा यह मेरा स्वैम का अनुभूत मंत्र है यह मैंने लगबग 15 साल पहले सिद्ध किया था उसके बाद जो है इसने अपना काम बखूभी किया है आप भी इस मंत्र का लाब उठाएं और सभा का मोहन करें सिर्फ एक व्यक्ति का नहीं पूरी सभा का मोहन करें मंत्र में आपको बता देता हूँ अब यहाँ पर जो है आप अपने किसी साथी का नाम ले सकते हैं अगर किसी को अट्रेक्ट करना हो तो उसका नाम भी ले सकते हैं वाकम चक्षुचती मोहाए मोहाए नाना रूप कृतिदर्शन्म रीम स्वाहा इसके बाद आपको अपना नाम लेना है इस मंत्र को आपको यथाविदी हवन करके सिद्ध कर लेना है एक लाख पचास जार के संक्या होगी आप इसका हवन कीजेगा जो हवन समगरी प्राय मिल जाती है उससे हवन कीजेगा या फिर आप अपनी हवन समगरी बना सकते हैं लेकिन याद रहे कि जो घी होगा वो शुद्ध होना चाहिए और जितन भी समगरी है अगर वो शुद्ध है तो आपका जो असर है वो एक ही दिन में दिख जाएगा आप इसको पूरा कीजे और उसके बाद देखे कि कैसे आप एक आकरशन शक्ति के मालिक बन जाते हैं शक्ति आपको चाहिए तो इस मंत्र का जाप करें और यदि कहीं पर भी किसी भी प्रकार की दिक्कत आ रही हो तो कॉल कीजेगा ट्रिपल नाइन ट्वेट फूर सोला पच्चिस पर धन्यवाद झाल